Hello guys, कैसे हैं आप सब? चलो आज कुछ न्यू बनाते हैं, अच्छा सा कुछ टेस्टी सा बनाते हैं। सबने ये Pulse Candy से कैंडी बनाई है, ice candy, लेकिन ये दो फ्लेवर से आ, मैंने नहीं देखा है कि किसी ने बनाई है, तो मुझे लगा कि चलो आज मैं ये ट्राई करती हूँ कैसे बनती है। और इसमें मैं एक ट्विस्ट भी लाने वाली हूँ जो आप आगे देखिएगा कि टिपिकल वो ग्रीन वाली कैंडी थी उससे तो अच्छी बनेगी और बेटर बनेगी, मुझे ऐसा लगता है। तो चलो ट्राई स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है दो कैंडी, जो एक फ्लेवर गुआवा है और दूसरा वाला ऑरेंज है। तो इसको पैकेट्स पूरा अभी पैक ही है, किसी ने खोला नहीं है अभी। मैंने मेरे घर में दो बच्चे हैं लेकिन उन्होंने अभी खाया नहीं है, मैंने दिया ही नहीं था क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था, तो अभी मैंने उसको खोल दिया है। और अभी इस दो फ्लेवर्स हैं मेरे पास, ऑरेंज एंड गुआवा। तो दोनों को मैं ट्विस्ट मेरा ये है, अभी मैं सस्पेंस नहीं रखूँगी, ट्विस्ट ये है कि दोनों मिक्स करके मैं एक नया फ्लेवर बनाने वाली हूँ। देखते हैं कैसा बनता है। एक, एक अकेला फ्लेवर तो हमने ट्राई किया होगा आप लोगों ने भी, लेकिन ये दोनों मिलके कैसा बनता है, कैसा लगता है, वो अभी देखना पड़ेगा कि कैसा होता है। तो हम ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। तो मेरे बेटे ने भी मुझे हेल्प करवाई फटाफट से उसका रैपर निकालने में, और हम दोनों ने मिलके बहुत सारी कैंडीज़ का वो रैपर निकाल दिया, लेकिन ये बहुत ही बोरिंग काम था। तो फाइनली हम दोनों ने निकाल दिया, थोड़ा ही निकाला, सब नहीं निकाला हमने। एक मिक्सर जार में मैंने उसको डाल दिया कैंडी को और उसको ग्राइंड कर दिया, तो वो अच्छे से बहुत ही इजीली फटाफट से ग्राइंड हो जाता है। और ये देखो मस्त पाउडर बन के रेडी हो चुका है। अब मैंने एक लिया है बड़ा सा जग, और जग के अंदर मैं डालूंगी तीन और तीन हाँ तीन चम्मच भर के मैं ये पाउडर, मैंने कैंडी का जो पाउडर बनाया था वो तीन चम्मच भर के मैं डालने वाली हूँ। और ये डालने के बाद और इसके अंदर सबने मिलाया था पानी, लेकिन मैं पानी नहीं मिलाऊंगी, मैं मिलाऊंगी ये स्प्राइट, क्योंकि ये सोडा है और सोडा तो चल ठीक है, लेकिन सोडा भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे स्प्राइट का टेस्ट ज़्यादा पसंद है। तो ये तीनों मिलके पता नहीं कैसा फ्लेवर बनता है, बढ़िया ही बनेगा, देखने में तो लग रहा है कि अच्छा ही बनेगा। तो मैंने थोड़ा सा हाफ बॉटल से ज़्यादा थोड़ा सा मैंने स्प्राइट उसमें डाल दिया और उसको अच्छे से उसको अंदर से घुल जाए इस, इसके लिए उसके मैंने उसको मिक्स कर लिया, तो अच्छे से वो घुल जाए। और अभी ये मिक्स हो गया है और इसका कलर भी देखिए आप कितना मस्त लग रहा है। टिपिकल ग्रीन कलर नहीं है, ये मस्त ऑरेंज और पीच दोनों का कॉम्बिनेशन है, मस्त कलर लग रहा है। और ये देखो मैंने एक, एक ice candy मेकर ले लिया और उसके अंदर मैंने ये सब जो बनाया था मैंने वो उसको उसके अंदर डाल दिया। और इसको अभी मैं जमाने के लिए रख दूँगी। जमने के लिए उसको I think पाँच छः घंटे तो चाहिए फ्रीज़र में।
जो ice candy हम जब बनाते हैं तब जमाते हैं तो वैसे ही हमें इसको जमा देना है। और देखो इसका मैंने ढक्कन लगा दिया है और ये दोनों खाली रह गए तो मैंने ऐसे ही लगा दिया। अभी ये मैंने जमने के लिए रख दिया है। देखो जम के मेरा कैंडी रेडी हो चुका है। अब मैं उसको निकालूंगी, अनमोल्ड करूँगी, तो आप देखिएगा कैसा कलर आ रहा है। कलर तो वैसे ठीक ठाक ही आया है, इतना कलर तो मुझे नहीं लगा कि बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कलर आया है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा था। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो गाइस लाइक शेयर subscribe कर देना।
बाय।